सलाम साथियों। दोस्तों, आपने जब सर्जरी हुआ था तब आपके मन में सवाल यही होगा कि किस प्रकार से हम वॉकर से चलेंगे, ठीक है। तो आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि आप वॉकर से कैसे चलेंगे। स्टार्टिंग में जब आपके टाँके खुल जाते हैं तो डॉक्टर आपको बोल देता है कि वॉकर से चलना है। तो वॉकर से किस प्रकार से चलना है इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है, क्योंकि जितने भी स्टेप मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो मैं पूरा आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है। तो क्या-क्या सावधानी रखनी है और क्या-क्या दिक्कतें आ सकती है वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि मेरा जब एक, मेरा जो सर्जरी हुआ था उसके पंद्रह दिन बाद डॉक्टर ने टाँके खोल दिए थे और बोला था कि वॉकर से स्टार्ट कर देना चलना। तो बीस परसेंट वेट के साथ मेरे को बोला गया था, या स्टार्टिंग में बोला था कि भाई बिना वेट के, मतलब स्टार्टिंग में मुझे बताया गया था कि इस प्रकार से चलना है। मैं आपको चल के बताता हूँ इस प्रकार से, जैसे कि मेरा ये पैर फ्रैक्चर है, ठीक है, और अब मुझे बिल्कुल भी सूजन है इसमें, पूरी फुल सूजन है, और मेरा जो पैर है इतना वीक है कि मैं इससे पाँव रखता हूँ तो पेन करता है। तो मुझे बताया गया था कि आपको केवल इस पैर को ऐसे उठा के चलना है, ठीक है, इस प्रकार से। तो मैं तीन चार दिन तक ऐसे ही चला था, ठीक है, एक पैर को ऐसे सीधा रखता और ऐसे उठा के ऐसे चलता था मैं, ठीक है। और पूरा वेट जो था मेरा वो पूरा हाथों का वेट, पूरा बॉडी का वेट मेरे हाथ पे रहता था ऐसे, ठीक है। तो मैं पाँच मिनट या छः मिनट ही चल पाता था पूरे दिन भर में, इससे ज़्यादा नहीं चल पाता था, ठीक है। तो तीन चार दिन बाद में जब मुझे लगने लगा कि अब मैं रख सकता हूँ पैर, तो डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आप जब आपको लगने लगे कि आप वेट रख कर चल सकते हो तो आप थोड़ा सा पाँव को हल्का हल्का स्टार्ट कर दीजिएगा चलना। तो ऐसा ऐसा मैंने हल्का हल्का, फिर बिल्कुल हल्का, मतलब पाँच परसेंट वेट के साथ ऐसे ऐसे स्टार्ट किया। फिर धीरे धीरे जब मुझे लगने लगा कि अब, अब जो मेरा पैर है वो वेट सहन कर रहा है, ठीक है, मसल्स वगैरह है वो थोड़ी स्ट्रेंथ हो चुकी है, थोड़ा उसमें स्ट्रेंथ आ चुका है, तो मैंने फिर थोड़ा थोड़ा वेट, फिर इस पर थोड़ा और वेट स्टार्ट किया, ठीक है। तो इस प्रकार से मैं पंद्रह से बीस परसेंट वेट के साथ स्टार्ट कर दिया। तो स्टार्टिंग में आपको दिक्कत ये रहेगी कि आपकी जो स्वेलिंग की वजह से, मतलब सूजन जो रहती है उसकी वजह से आपके यहाँ पेन होगा, इस पूरे पैर में पेन होगा। यहाँ पे जहाँ से आपकी हड्डी टूटी है वहाँ पे भी आपको कट कट ऐसा कुछ आवाज़ आ सकती है, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। और जो आपका जो पैर है यहाँ से, यहाँ से बहुत ज़्यादा पेन करेगा, मतलब आपकी जो Anckle है वो बहुत ज़्यादा पेन करेगी, तो आपको घबराना नहीं है, ठीक है।
और आपको बिल्कुल धीरे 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 आपको चलना स्टार्ट कर देना है और रेगुलर चलना है धीरे धीरे, और धीरे धीरे आप कैपेसिटी बढ़ानी है। जैसे जैसे आपको एक महीने के अंदर मैंने वॉकर छोड़ दी थी, एक महीने तक ही चला था मैं वॉकर से, तो आपको इस प्रकार से चलते रहना है, ठीक है। जब आपको सात दिन का आपका टाइम कंप्लीट हो जाए, मतलब आप सात दिन तक आप बीस परसेंट वेट के साथ कंप्लीट कर लो, उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ कि जो नेक्स्ट है पार्ट अपना चलने का, वो ये है कि सात दिन बाद में आपको थोड़ा वेट और लेना है इस पर। जहाँ बीस परसेंट आप थे, अब पचास परसेंट वेट के साथ चलना आपको, ठीक है। इस प्रकार से थोड़ा पूरा वेट डाल के थोड़ा सा पचास परसेंट वेट के साथ आपको चलना है। फिर जब आपका पूरे चौदह दिन कंप्लीट हो जाए, फिर उसके बाद में आपको पिचहत्तर परसेंट वेट के साथ चलना है, ठीक है। और पिचहत्तर परसेंट वेट के बाद फिर आपको क्या करना है कि आपका जब पिचहत्तर परसेंट वेट आप जब पूरे पंद्रह दिन बाद इक्कीस दिन तक आप पिचहत्तर परसेंट वेट पर आ जाओगे, इक्कीस परसेंट पच्चीस पचहत्तर परसेंट वेट पर आने तक आपको क्या करना है, उसके बाद जो आपका पैटर्न है वो आपको उस पर अटेंशन देना है। किस प्रकार से कि अब आपको बिल्कुल कमर सीधा रखना है, ठीक है, चलते टाइम। और आपकी जो ये जो पकड़ने का जो ग्रिप्स है ये आपके रिस्ट यहाँ पे रहना चाहिए, ठीक है, इस जगह इसके बराबर। जो आपकी कलाई है वो इसकी हाइट जो है वॉकर की वो इस यहाँ तक रहनी चाहिए, कलाई तक, कलाई से ना तो ऊपर और ना ही नीचे होनी चाहिए, ठीक है। और आपका जो चलने का जो पोस्चर है, कमर बिल्कुल सीधी रखनी है। और आपको किस प्रकार से चलना है, जो पैर आपका इंजर्ड है, इतने दिन आप कैसे चलते थे, एक पैर आगे फिर एक पैर पीछे, ठीक है, एक पैर आगे फिर एक पैर आगे, ऐसे चलते थे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको 21 दिन बाद में आपको ये वाली Exercise करनी है चलने की। वो इस प्रकार से मैं बता देता हूँ कि आपका जो पैर फ्रैक्चर है उसको तो आपको एक जगह रखना है, ठीक है, और जो आपका पैर सही है उसको आगे ले जाना है, फिर जो आपका पैर फ्रैक्चर है उसको बराबर लेके आना है, ठीक है। कमर आपकी सीधी रहनी चाहिए इस टाइम। फिर आपका जो पैर सही है उसको आगे ले जाना है और जो आपका पैर फ्रैक्चर है उसको यहाँ लाना है, ठीक है। इस प्रकार से आप जब ऐसे चलोगे तो आपके पैर पर वेट पड़ेगा और वेट पड़ने से आपकी मसल्स और ज़्यादा मजबूत होगी और ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी आप Stick पे आ जाओगे। तो ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है, तो मैंने ये ट्राई किया था, आप भी ट्राई कर सकते हैं, बट डॉक्टर को पूछ के, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये स्टार्ट करना है, ठीक है। अब आप जब आप जब लगे आपको कि हाँ मैं चल सकता हूँ, और आप बिल्कुल ये ये वाली Exercise ये वाली Exercise भी करते रहिए इस प्रकार से। ये वाला ये वाला जो पैटर्न है चलने का, इस प्रकार से भी आपको बिल्कुल ये पैटर्न भी आपको कंटिन्यू रखना है और ये वाला पैटर्न भी आपको कंटिन्यू रखना है। ये वाला जो पैटर्न है, जो एक पैर को आगे जो सर्जरी वाला पैर है उसको पीछे, फिर उसको आगे, फिर बराबर कर लेना है। फिर जो सर्जरी वाला पैर है उसको पीछे, फिर उसको आगे, फिर बराबर कर लेना है। ये कब तक करना है? जब तक आप Without stick, विदाउट मतलब बिना किसी सहारे के जब चलना स्टार्ट नहीं कर दो तब तक आपको ये वाली Exercise करनी है, ठीक है। आप मेरी पहली वाली वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने यही पैटर्न अपनाया है, ठीक है। तो आप इस प्रकार से आपको ये, ये जो चलने का तरीका है बिल्कुल इसी तरीके से चलना है, ना तो झुक के चलना है आगे और ना ही ऐसे चलना है, ठीक है। और ना ही इसको ज़्यादा ऊपर रखना है और ना ही इसको ज़्यादा नीचे रखना है, कलाई के बराबर रखना है और इस प्रकार से चलते रहना है, ठीक है। और आप सोच रहे होंगे कि तो आप सोच रहे होंगे कि जो Stick, ये जो वॉकर है वो सबसे बेस्ट कहाँ मिलेगी, ठीक है, और सबसे अच्छी वाली वॉकर है जो कि आपको मार्केट में मिल जाएगी, या फिर आपके अगर मार्केट ऑफलाइन मार्केट में अगर अवेलेबल नहीं है तो आप अमेज़न पे मैं लिंक दे दूंगा यूट्यूब पे, ठीक है, इस वीडियो के नीचे, तो आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो आप वहाँ जाइएगा, वहाँ पर आपको हज़ार रुपये के अंदर अंदर आपको वॉकर मिल जाएगी। और हो सकता है कि आपको अच्छी वॉकर मिले अमेज़ोन पर, क्योंकि मैंने तो क्या है ऑफलाइन मंगाई थी। अगर आप ऑनलाइन वॉकर लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो वॉकर से चलने का पैटर्न है वो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा, जब आपके इम्प्रूवमेंट आ जाए और आपको अच्छा लगा कि आपको सहायता मिली होगी इस वीडियो को देखने के बाद, तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, और मैंने हेल्प के लिए आपके लिए वीडियो बनाई है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।